आप सभी का स्वागत है। I hope कि आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे। आज हम लोग करेंगे परसेंटेज का टाइप थ्री। इसमें आपका रेशियो से भी क्वेश्चन होगा, प्रॉफिट लॉस से भी क्वेश्चन होगा और टाइम एंड वर्क से भी क्वेश्चन होगा। मैंने आपको बताया था कि परसेंटेज ऐसा चैप्टर है कि सभी चैप्टर को जो है इसमें टच किया जाता है इसको, इसलिए इस चैप्टर को सबसे पहले स्टार्ट करने का मतलब यही है कि ये जो सभी जो जितने चैप्टर है मैथ में सब जो है आपके कवर हो जाएंगे। अब देखिए ये चैप्टर जो है कितना इंपॉर्टेंट है आपको लग रहा होगा। तो देखिए मैंने पहला क्वेश्चन लिखा है जो किससे रिलेटेड है, ये आपका रेशियो से रिलेटेड है। देखिए रेशियो से रिलेटेड है मतलब कि अनुपात समानुपात से ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन है बाबू कि एक कॉलेज में लड़के और लड़कियों का अनुपात दिया हुआ तीन अनुपात दो के अनुपात में है। इस अनुपात को जो है क्या लिख सकते हैं हम लोग, अनुपात में दिया हुआ है तो तीन सौ और दो सौ लिख सकते हैं, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं किसी को होना चाहिए। यदि बीस परसेंट लड़के और ट्वेंटी फाइव परसेंट लड़कियाँ वयस्क हैं, और वयस्क यहाँ दिया हुआ है बीस परसेंट पच्चीस परसेंट लड़कियाँ दिया हुआ है, ये जो है ये बॉयज़ का है और ये जो है गर्ल्स का है, रेशियो दिया हुआ है, ये बॉयज़ का है और ये गर्ल्स का है, है ना। तो अवयस्क विद्यार्थियों का प्रतिशत कितना हो जाएगा, मतलब कि यहाँ पर जो बीस परसेंट जो है लड़के जो है वयस्क हैं तो अवयस्क कितना हो जाएगा, अस्सी प्रतिशत हो जाएगा, एट्टी परसेंट हो जाएगा, मतलब इसका जो एट्टी परसेंट हो जाएगा। आगे कह रहा है कि ये ट्वेंटी फाइव परसेंट लड़कियाँ जो है वयस्क है तो अवयस्क कितना हो जाएगा, सेवेंटी फाइव परसेंट हो जाएगा। निकाल दिए जल्दी से, तीन सौ का एटी, एट्टी परसेंट कितना होता है, तो ये आपका दो सौ चालीस होता है, है ना। उसके बाद जो है दो सौ का सेवेंटी फाइव परसेंट कितना होता है, ये आपका एक सौ पचास होता है। दोनों को ऐड कर दीजिए कितना हो जाएगा, ये आपका तीन सौ नब्बे हो जाएगा। अब तीन सौ नब्बे जो है आप कह रहा है कि अवयस्क विद्यार्थियों का प्रतिशत निकालना है, मतलब टोटल ओवरऑल कितना दिया हुआ, टोटल कितना है यहाँ से यहाँ तक ले, तो ये जो है पाँच सौ दिया हुआ है, इसका प्रतिशत निकाल दीजिए आप ना, कितना हो जाएगा, ये कट जाएगा, आप पाँच से काट दीजिए, है ना, पाँच ये सेवेंटी एट परसेंट जो है निकल करके आ जाएगा। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा बाबू, ऑप्शन सेवेंटी एट परसेंट जो है यही दिख रहा है। I hope कि आपको ये क्वेश्चन जो है कैसे उड़ाना है आपको समझ में आ गया हो। चलते क्वेश्चन नंबर टू पर। ALP C B T one में जो है बीस से बाईस क्वेश्चन आपको मैथ को देखने को मिलेंगे और वहीं सी बी टी टू में देखा जाए तो पच्चीस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे बाबू। इसलिए जो है ये बहुत बड़ा रोल जो है मैथ जो प्ले करता है, इसलिए ध्यान से इसको पढ़िएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है सेकेंड, कि फलों की एक टोकरी है, फल की एक टोकरी है जिसमें बावन परसेंट लीची है और अड़तालीस परसेंट जो है कीवी है। कि आप सभी कीवी खाए हैं, है ना। तो यदि वे एक संख्या में, मतलब वे संख्या में कितना पचास है, दोनों मिलाकर कितना है फिफ्टी है, तो लीची और कीवी का अनुपात क्या है ये बताना है। तो देखिएगा बावन परसेंट का मतलब है कि लीची जो है अपने आप में क्या था, हंड्रेड परसेंट था, हंड्रेड परसेंट था। कीवी अपने आप में क्या था, हंड्रेड परसेंट था। एक टोकरी है, ये जो एक टोकरी है जिसमें जो है बावन परसेंट जो है क्या है, लीची है 48 परसेंट क्या है, तो ये कीवी है। अब यहाँ पर टोटल देखा जाए तो ये अपने आप में कितना कितना था, तो 100 परसेंट था। ये अपने आप में कितना था, तो 100 परसेंट था। कीवी अपने आप में 100 परसेंट था, लीची अपने आप में 100 परसेंट था। देखा जाए तो 200 परसेंट जो है ये टोकरी टोटल ओवरऑल देखा जाए तो 200 परसेंट, इस 200 परसेंट अगर इसका माना गया तो यहाँ पर जो इसका वैल्यू जो है इसमें जो आपका लीची और जो है कीवी का मिला करके कितना संख्या में दिया हुआ है, तो 50 दिया हुआ है। ये 50 यहाँ पर लिख देते हैं। अब यहाँ से एक परसेंट का वैल्यू जो है निकाल दीजिएगा, एक परसेंट का वैल्यू निकाल दीजिएगा तो कितना बार में हो जाएगा, ये कट जाएगा, एक बटे चार यहाँ पर आ जाएगा। अब आपसे क्या पूछा है, लीची का और कीवी का अनुपात बता देना है ना। ये जो है कितना हो जाएगा, तो इससे जो है 52 से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि 52 परसेंट है ये, चार से काटिएगा तो तेरह आ जाएगा, है ना। तो ये निकल गया किसका, लीची का निकल गया, ये आपका तेरह जो है लीची का निकल गया। अब यहाँ पर एक बटा चार से ही जो है अब जो है कीवी देखेंगे कितना है, फोर्टी एट परसेंट है। जब फोर्टी एट कीजिएगा इसको काटिएगा तो ये आ जाएगा बारह आ जाएगा, मतलब दोनों का अनुपात निकल कर आ गया। थर्टीन रेशियो जो है ट्वेल्व निकल करके आ गया। ऑप्शन कौन सा बंधु, ऑप्शन नंबर जो है बी दिख रहा है आपको। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। जो है टाइम एंड वर्क से क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन क्या है थ्री नंबर कि एक आदमी के दैनिक कार्य करने के लिए जो है घंटे बीस परसेंट बढ़ा दिए गए। कितने घंटे बढ़ा दिए गए, बीस परसेंट बढ़ा दिए गए, और जो है उसकी प्रति घंटे मजदूरी जो है पंद्रह परसेंट जो है बढ़ा दी गई। अरे घंटा बढ़ेगा किसी भी मजदूर का तो उसका मजदूरी भी तो बढ़ेगा। तो बताना है कि उस आदमी की दैनिक कमाई में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। अब यहाँ पर टाइम क्या दिया हुआ है, टाइम जो बढ़ रहा है बीस परसेंट से बढ़ गया है, मतलब कि बीस परसेंट का वैल्यू क्या होता है, बीस परसेंट का वैल्यू जो है एक बटे पाँच होता है। पहले ये पाँच था, अब इसमें जो है वन का इंक्रीज कर गया है, पहले फाइव था, अब जो है कितना सिक्स हो गया है। उसके बाद जो है मजदूरी जो है पंद्रह परसेंट बढ़ गया है, मतलब वेज जो है, वेजेज जो है कितना पंद्रह परसेंट का वैल्यू कितना होता है, तो पंद्रह परसेंट का वैल्यू जो है या तीन बटा जो है बीस होता है। मतलब पहले कितना था, बीस था, अब कितना जो है तेईस हो गया है। पहले जो है ट्वेंटी था, अब जो है ट्वेंटी थ्री हो गया है। अब ओवरऑल देखा जाए तो कितना जो है इंक्रीज हुआ है, ये बीस पच्चीस कितना हो गया, ये सौ हो जाएगा, ये तेईस छः का कितना होता है एक सौ अड़तीस हो गया, ये आपका कितना बढ़ गया है तो थर्टी एट जो है परसेंट निकल करके आ जाएगा। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर जो है ए निकल करके आ जाएगा। इस तरह से जल्दी से जल्दी हम लोग करते हैं। चलते क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है ये प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन है।
नेक्स्ट।
क्वेश्चन है कि एक दुकानदार है जो कि फल खरीदने और बेचने में, मतलब खरीदता भी है और उसके बाद जो है बेचता भी है, कम तौल का उपयोग करके ग्यारह परसेंट के क्या करता है, धोखा दे देता है। मतलब कि ग्यारह परसेंट जो है जब वो लेने जाता है तब ग्यारह परसेंट का वो मुनाफा ले लेता है उससे, और जब बेचता है तब भी जो है ग्यारह परसेंट जो है वो लेता है। मतलब कि दो बार जो ग्यारह परसेंट ग्यारह परसेंट का खेला हो रहा है, तो उसका जो है कुल लाभ प्रतिशत निकालना है। इस पर जो है एक ही फार्मूला काम करता है, A plus B plus A into B divided by सौ लगा दीजिएगा काम आपका हो जाएगा। ए मतलब कि ग्यारह परसेंट दो बार हुआ है ना, एक बार खरीदते समय और एक बार बेचते समय हुआ है, तो ग्यारह इंटू ग्यारह कर दीजिएगा, डिवाइड बाय सौ कर दीजिएगा, ग्यारह ग्यारह कितना ट्वेंटी टू हो जाएगा, और इसको करेंगे तो वन ट्वेंटी वन और एक पॉइंट यहाँ पर लग जाएगा, दोनों को ऐड कर देंगे हो जाएगा twenty three point two one जो है परसेंट निकल करके ओवरऑल कितना प्रॉफिट हो रहा है इसको, तो ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू वन का परसेंट जो है ओवरऑल हो रहा है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, ये इसको ध्यान रखना है आपको। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फाइव नंबर क्वेश्चन कि एक परीक्षा है जिसमें जो उत्तीर्ण होने के लिए, पास करने के लिए जो है फोर्टी परसेंट अंक लाना जो है जरूरी है।
की ओर।
आगे कह रहा है कि यदि परीक्षार्थी को दो सौ दस अंक मिलते हैं, दो सौ दस अंक उस बच्चे को मिला है, परंतु वो चालीस अंकों से क्या हो गया, फेल हो गया। अगर ये चालीस अंक इसको दे देंगे हम तो जो है ये क्या कह रहा है, ये फोर्टी परसेंट का मतलब पास हो जाएगा। अब पास का कितना दिया हुआ, फोर्टी परसेंट दिया हुआ, उत्तीर्ण होने है तो फोर्टी परसेंट अंक लाना जरूरी है, परंतु वो फोर्टी अंक चालीस अंकों से क्या हो जाता है, अनुत्तीर्ण हो जाता है, फेल हो जाता है, तो चालीस अंक दे दिए। अब ये जो पास जो है हो गया, यहाँ भी पास का डाटा हो गया। तो आपसे पूछा है क्या कि इस परीक्षा में अधिकतम अंक कितने हैं, सौ परसेंट का वैल्यू आपसे पूछा हुआ है, सौ परसेंट का वैल्यू जो है यहाँ आपसे पूछा हुआ है। अब इसका ऐड कीजिए कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ढाई सौ हो जाएगा। अब ये चालीस जो है नीचे आ जाएगा आपका, अब इंटू सौ कर देंगे तो सौ परसेंट निकल गया, ये आपका बीस दूनी के चालीस हो जाएगा, बीस पच्चीस सौ हो जाएगा। ये इससे काटिएगा तो एक सौ पच्चीस बार में हो जाएगा, ये दोनों गुना कीजिएगा तो हो जाएगा छः सौ पच्चीस जो है पूरा जो है सौ परसेंट का वैल्यू जो है निकल करके आ जाएगा। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी निकल करके आ जाएगा। जल्दी से जल्दी आपको उड़ाना है क्योंकि यह जो है सेवेंटी फाइव जो है क्वेश्चन आपका सी बी टी वन में जो है आएगा, सी बी टी वन में सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आएगा, जिसमें मैथ जो है बीस से बाईस नंबर जो है आपका जो है रोल प्ले करेगा। तो जल्दी से जल्दी नहीं कीजिएगा तो कैसे जो है एक घंटा में आप जो है एक घंटा में सेवेंटी फाइव क्वेश्चन को कीजिएगा, इसलिए जो है टाइम जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। अगला क्वेश्चन क्या है, ये भी आपका पास और फेल से क्वेश्चन दिया हुआ है।
देखिए की ओर।
क्वेश्चन है कि एक अभ्यर्थी है बीस परसेंट अंक प्राप्त करके और पैंतीस अंकों से क्या हो जाता है, फेल हो जाता है। बीस परसेंट अंक प्राप्त करता है और पैंतीस अंकों से फेल हो जाता है, जबकि दूसरा अभ्यर्थी पचास परसेंट अंक प्राप्त करता है जो उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक जो है न्यूनतम अंकों से पच्चीस अधिक लेता है। तो परीक्षा कितना टोटल अंकों का था ये आपसे पूछा गया है। मतलब कि पहले जो है ट्वेंटी परसेंट जो है है ना प्राप्त करता है और जो है पच्चीस अंकों से जो है फेल हो जाता है, तो ट्वेंटी फाइव जो है इसको दे देंगे तो ये पास हो जाएगा। इसमें जो है पास और पास का डेटा जो है बहुत महत्वपूर्ण है। इधर पास का डेटा आ गया, अगर ट्वेंटी परसेंट जो है वो प्राप्त किया है फिर भी क्या हुआ ट्वेंटी फाइव से वो फेल हो गया है, तो इसको ये दे देंगे हम लोग, ऐड कर देंगे तो ये पास हो गया, पप्पू पास हो गया। अब आगे देखते हैं यहाँ पास क्या है, आगे दिया हुआ डाटा कि ये दूसरा अभ्यर्थी जो है पचास परसेंट अंक प्राप्त करता है, ये जो है फिफ्टी परसेंट अंक प्राप्त करता है, जो उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंकों से पच्चीस अधिक लेता है। तो पच्चीस अधिक लेता है मतलब यहाँ से ट्वेंटी फाइव को हटा देंगे, ये भी जो है पास का डेटा हो गया। ये ज़्यादा लाया था इसमें हटा दिए, ये कम लाया था इसमें ऐड कर दिए, अब दोनों को बराबर कर देते हैं। अब ये ट्वेंटी फिफ्टी परसेंट है, ये ट्वेंटी परसेंट है, इधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये आपका थर्टी परसेंट हो जाएगा इधर, और इधर इसको करेंगे नंबर वाले को तो ये आ जाएगा सिक्सटी हो जाएगा। अब ये काट दीजिए दो बार में हो जाएगा, मतलब कि एक परसेंट का वैल्यू जो है दो निकल कर आ गया। आपसे हंड्रेड परसेंट का वैल्यू पूछा है, कितना हो जाएगा तो टू हंड्रेड निकल करके आ जाएगा। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी जो है निकल करके आ जाएगा। इस तरह से जल्दी से जल्दी उड़ाते हैं हम लोग। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट।
अगला जो क्वेश्चन है आपका कि एक वस्तु की कीमत जो 25 परसेंट घट जाती है तो मूल कीमत को बनाए रखने के लिए नई कीमत को कितना बढ़ाना होगा। कोई भी एक वस्तु है, कोई भी एक वस्तु मान सकते हैं जिसमें जो है 25 परसेंट ट्वेंटी फाइव परसेंट का वैल्यू कितना होता है तो एक बटे चार है, है ना, एक बटे चार होता है। तो मूल कीमत कितना हो जाएगा, तो मूल कीमत आपका ये हो जाएगा, मूल कीमत ये है। इसमें क्या हुआ, मूल कीमत को बनाए रखने के लिए नई कीमत को कितना बढ़ाना होगा, मतलब कि एक वस्तु की कीमत 25 परसेंट घट जाती है। पहले कितना था, पहले फोर था, अब कितना हो गया, एक घट गया है ना, ये कम हो गया, अब ये तीन हो गया है। अब ये जो ये आया है नया वैल्यू, इसको कितना से बढ़ाएंगे कि ये जो है इसके बराबर हो जाएगा। कितना से बढ़ाएंगे तो दिख रहा है कि एक बढ़ाएंगे, है ना, तो किससे बढ़ाएंगे तो इससे बढ़ेगा आपका, इसी से बढ़ेगा, है ना, तब जाकर के जो है इंटू सौ परसेंट कर देंगे तो आपका जो है निकल करके आ जाएगा हंड्रेड बटा थ्री परसेंट जो है इतना आपको बढ़ाना होगा, तब जो है ये मूल जो है वैल्यू के बराबर होगा। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी जो है निकल कर आ जाएगा। ये सब कंसेप्चुअल क्वेश्चन है आपका और आपके एग्जाम में क्वेश्चन को देखने को मिलते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर।
अगला जो क्वेश्चन है बाबू बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि यदि टमाटर की कीमत में जो है पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाए और सुधा जो है टमाटर पर केवल पंद्रह परसेंट अधिक खर्च करना चाहती है तो सुधा द्वारा प्राप्त टमाटर की मात्रा में कमी के प्रतिशत की गणना करें। मान लीजिए स्टार्टिंग टमाटर जो है का कीमत हंड्रेड परसेंट था, अब जिसमें क्या हुआ है ट्वेंटी फाइव परसेंट की वृद्धि हुआ है, मतलब कि कितना हो गया एक सौ पच्चीस हो गया। पर सुधा क्या कह रही है कि हम जो है सिर्फ जो खर्च कितना करेंगे तो सिर्फ पंद्रह परसेंट अधिक ही खर्च करेंगे, मतलब एक सौ पंद्रह ही खर्च करेंगे। तो कितना जो है तो सुधा द्वारा प्राप्त टमाटर की मात्रा में कमी का प्रतिशत क्या होगा ये आपसे पूछ रहा है। कितना कम करना पड़ेगा तो दस जो है कम करना पड़ेगा। किससे कम करना होगा तो इससे कम करना होगा, एक सौ पच्चीस से कम करना होगा। तो प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुना कर दीजिए, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस पच्चीस चौका सौ हो जाएगा, पाँच दूना दो दस हो जाएगा, दो चौका कितना हो गया आठ परसेंट की क्या करना होगा,
उसको कमी करना होगा सुधा को। एट परसेंट ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी जो है निकल कर आ जाएगा। I hope कि, कि आज का जो है क्वेश्चन आपको जो पसंद आया होगा। मैंने आपको क्या क्या करवाया आज, तो आज रेशियो से क्वेश्चन करवाया, प्रॉफिट लॉस से क्वेश्चन करवाया, टाइम एंड वर्क से क्वेश्चन करवाया, मतलब कि तीन चार जो है टाइप जो है एक में मिला करके मैंने आपको करवाया। इस वीडियो को यहीं रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टाइप के साथ। धन्यवाद।